नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं अपनी इस वीडियो में कुछ वेस्ट प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे कुछ diy बनाऊंगी। जैसे कि ये मेरे पास बहुत सारे cd है, तो आज थोड़ी सी कोशिश मैं इससे ही कुछ बनाने की करूंगी। और ये हैंड वॉश का पुराना या खाली सा बॉटल है, इसको भी सोच रही हूँ कुछ इसका मेकओवर करूं। और मैंने दो बॉटल को इस तरह से उसके ऊपरी पार्ट को कट करके रख लिया, इसका भी मैं अभी कुछ बनाऊंगी। तो चलिए सबसे पहले तो हम इस cd से ही शुरुआत करते हैं। हालांकि ये cd को कट करना बहुत ही डिफिकल्ट है, लेकिन इसे मैं पानी में पहले बॉईल कर लेती हूँ, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए तो फिर इससे कोशिश करती हूँ इसको कट करने का। देखिए कहाँ तक सफल होती हूँ।
एक सॉस पैन में मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया और इसमें cd डालकर इसे थोड़ी देर के लिए करीब तीन चार मिनट तक इसे खौलने दूंगी। खौलने से ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा, फिर इसकी हम कटिंग करेंगे। इसे हम निकालकर कटिंग करते हैं। सीजर से इसको कट करने में बहुत प्रेशर के साथ कट करना पड़ रहा था और कोई भी प्रॉपर शेप में ये कट नहीं हो रहा था। जिधर जिधर कैंची चलती चली गई मैं उसी तरह से काटती चली गई। बहुत सारे तो टुकड़े टूट गए, बहुत सारे की सिल्वर प्लेटिंग निकल गई, लेकिन किसी तरह से करके मैंने पांच cd को कट कर लिया। लेकिन ये कोई भी प्रॉपर शेप में नहीं थे, सभी अनइवन शेप में थे। अब हम इस तरह से एक छोटा सा cardboard box लेंगे जिसके ऊपरी पार्ट को इस कट करके हम हटा देंगे और इसके ऊपर कार्डबोर्ड के ही इस तरह सब तरफ से पीसेस चिपका लेंगे, जिससे कि ये बॉक्स थोड़ा मजबूत हो जाए। फिर ब्राउन पेपर से इसे अच्छी तरह कवर कर देंगे, जिससे कि एक बराबर सा वो दिखाई दे। ऊपरी पार्ट कट करने से इसके एजेस रफ हो गए हैं, तो ब्राउन पेपर से चिपका लेंगे इस तरह से, तो वो चिकना हो जाएगा। सब तरह से ये अच्छे से चिपक गया। मैं ये ऑर्गेनाइजर waste material से बना रही हूँ, इसलिए इसके बेस में स्टैंड के लिए हम इस तरह से बिस्लरी के कैप को लेंगे और फेवी बॉन्ड की हेल्प से इसे चिपका देंगे, जिससे कि ये प्रॉपर स्टैंड जैसा हो जाएगा और ये अच्छी तरह स्टैंड हो गया। अब ब्लैक एक्रेलिक कलर से हम इसे खूब अच्छे से पेंट कर देंगे।
ये अब कलर सूख गया। तब फेविकॉल की हेल्प से जो हमने अभी सीडी के पीसेस बनाए थे उसे थोड़े थोड़े गैप छोड़ते हुए चिपका देंगे। पूरे सरफेस सरफेस को हम इस सीडी के पीसेस से कवर कर देंगे। चारों तरफ से हम सीडी को चिपका देंगे, सीडी के पीसेस को। अब ये हमारा एक सुंदर सा ऑर्गेनाइजर बन गया। इस पर जब लाइट पड़ रही है तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप इसे प्लांटर के रूप में यूज कीजिए या स्टैंड के रूप में। अब दूसरा diy के लिए इस तरह से बॉटल को मैंने लिया, जिसके ऊपरी पार्ट को कट करके हटा दिया, लेकिन ये बॉटल बहुत ही हल्के क्वालिटी का था, तो मैंने थोड़े से वॉल पुट्टी में फेविकॉल और पानी मिला करके थोड़ा थिक पेस्ट तैयार किया और उसे खूब अच्छे से मिक्स करके एक बराबर सा करके इसके ऊपर इसकी एक लेयरिंग लगा दी। मैंने डबल कोट किया है। जब ये अच्छे से सूख गया तो सेम प्रोसेस दोबारा मैंने दोहरा दिया है। दोनों ही पीस पर हम इस तरह से वॉल पुट्टी के पेस्ट को लगा देंगे और इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे। ये अच्छी तरह से सूख गया। अब एक सैंड पेपर लेके इस तरह रगड़ करके इसे स्मूथ बना लेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। एक्रेलिक कलर से इस तरह से हम इसे पूरे अच्छे से पेंट कर देंगे और इसे भी सूखने के लिए छोड़ देंगे। अब वॉल पुट्टी का ही एक हम सॉफ्ट सा डो तैयार करेंगे और इस तरह कोई भी पॉलीथीन लेके इसके ऊपर खूब मोटी सी रोटी के शेप में हम बेल लेंगे। मैं अफ्रीकन मास्क जो होता है उसी तरह का मैं एक ट्राइबल फेस ये दोनों बॉटल पे बना रही हूँ। इसके लिए फेस के लिए आईब्रो, आईज, लिप्स, नोज वगैरह को मैंने कार्डबोर्ड के टुकड़े पर इस तरह से कटिंग करके उसके शेप को कट कर लिया और अब ये जो मैंने डो को बेला है इसके ऊपर प्रॉपर शेप में इसे नाइफ की हेल्प से कट कर लूंगी, जिससे कि एक बराबर सा हमें वो पार्ट मिले। और फेविकॉल की हेल्प से बॉटल के ऊपर में हम चिपका देंगे।
ये अच्छी तरह सूख गया। अब इसकी हम कलरिंग करेंगे। मैंने दो पीस बनाया, एक मेल एक फीमेल फेस। तो चूंकि मैंने ट्राइबल फेस बनाया है, ट्राइबल लोग बहुत रंग बिरंगे होते हैं, बहुत अच्छे अच्छे रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं, तो इसलिए मैंने इसमें बहुत सारे कलर का यूज़ किया है। आई लिड को गोल्डन कलर से, नोज़ और आईब्रो को मैंने गोल्डन कलर से किया। ये फेस जो है वो फीमेल का है, तो मैंने इसके ऑर्नामेंट्स को भी गोल्डन कलर से ही पेंट किया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर भी आप ज़रूर कीजिए। ये देखिए हमारा सुंदर सा ये फेस तैयार हो गया। अब हम इसको चाहे एज ए प्लांटर या पेन स्टैंड वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। तीसरा diy ये हैंड वॉश की एक बॉटल है, जिसको मैंने फिर से इस तरह वॉल पुट्टी के थिक पेस्ट से इसे एक बार कवर कर दिया और इसे सूखने के लिए छोड़ दिया। ये अच्छे से सूख गया। इसको भी सैंड पेपर से रगड़ करके इसको स्मूथ बना लिए इसके सरफेस को। अब ये जो डो था उससे मैंने ये छोटे-छोटे इस तरह से पीस को कट कर लिया और एक एक बॉल बना लिया। बॉल को इस तरह पेन की हेल्प से इस तरह डिजाइन बना के इस बॉल को हम बॉटल के ऊपर फेविकॉल की हेल्प से चिपकाते जाएंगे। इसी बॉल से हम पूरे को कवर कर देंगे, पूरी बॉटल को। ये सब तरह से कवर हो गया। क्योंकि ये बॉटल का कैप जो है वो वाइट कलर का था, इसलिए मैंने इसे वाइट कलर से ही पेंट कर दिया है। और ये हमारा हैंड वॉश बॉटल कितने अच्छा से कन्वर्ट हो गया एक ब्यूटीफुल हैंड वॉश बॉटल में। इस तरह से waste material का यूज करके आप कितनी भी सारी अच्छी-अच्छी चीजें बना सकती हैं।